जैश्री कृष्णा आज हम बनाएंगे एक लिटर दूद में बहुत ज़्यादा स्वादिश्ट और पूस्टिक दूद पाक की रैस्मी तो चलिए बनाना शुकरते हैं यहां पर हम लेंगे ड्राइफूर्ट तो ड्राइफूर्ट अपने कम या जादा भी ले सकते हैं यहां पर दूद चिपके ना इसके लिए थोड़ा सा एक से दो चमज पानी डालेंगे और एक लीटर दूद पूरा डाल देंगे एक लीटर दूद में तीन से चाल लोगों के अच्छी तरीकी से दूद पाक बन जाता है तो यहां पर क्यास को मिने फ्लेम पर रखेंगे और इस आप चाहें तो बदाम का चिलका निकाल यहां पर नहीं निकाला है थोड़ा सा पानी डालेंगे और सबको बारिक पेस्ट बना लेंगे यकीन माने एक बार अगर आप दूद पाक बनाते हैं आपकी फैवरेट डिस हो जाएगी दूद पाक ड्राइफूट की पेस्ट को पी यहां पर चावल बेगा के रखे थे न तो इन्हें भी हम यहां पर डाल देंगे यकीन माने पहरी आसाने चट पड़े और कम से कम चीजों से यह रैस्पी बन करके तयार हो जाती है दूद पाक की यहां पर हमने चावल डाल दिया है सब को इपर अच्छे से मिलाने की जैसे नीचे तले में चिपके नशावल तो अच्छी तरीकी से मिलाने के बार यहां पे हमने जो पेस्ट के रखत थे ड्राइफूरका उसे भी डाल देंगे तो यहां पे जार में जो भी थोड़ा सा पेस्ट लगा था तो उसमें पाइन डाल के हमने उसे भी मिकाल लिया है और जादा स्वादिश्ट बनती ही दूदबाग कीसर की धागे डालेंगे अगर आपके पास कीसर हो तो जरूर डाले इसका स्वाद बहुत जादा पढ़ जाता है तो कैस की मिटम प्लेम पर रखेंगे लगातार चलाते रहेंगे और इस तरीकी से देखेंगे जब तक चावल जाता है तब तक हमीन पकाना है अगर आपके पास टाइम कम है तो आप इसे ढग दे कैस्लो कर दे और दस मिट के बाद आपका दूदबाग बन करके तयार हो जाता है तो आप इस तरीकी से चलाते ही लगातार और जो भी किनारे में चिपकता उसे भी निकालते रहें किनारों को खुरुष के निकालते रहें इससे ही आपके दूदबाग का स्वाद बेहती ज्यादा स्वादिस्ट हो जाता है तो बस इसी तरीके से लगातार चलाते रहेंगे और बीच में चेक कर लें तो दस से पंदा मिट के अंदर ही चावल पक जाते हैं और यह देखिए उसे साब से आप चीनी डालें तो यहां पर हलका ही मिठा रखेंगे तो यहां पर हमने डाला है चार चम्मच चीनी तो यहां पर चीनी अपने स्वादों सारी आप डालें चीरोंजी डालेंगे एक चम्मच तो दूद पाक में आप जब चीरोंजी डालते तो इसका फ्लेव तो अच्छे स्वाद के लिए आपको इलाइजी तरह में कूट के अच्छे तरह केसाँ अद आला है और उसके बाद यहां पर हम पाग बन करके तैयार हैं तो यहांपे हुझेटर दूद में दो चम्मच चावल डाला है आप जाहें तो चावल को दरदरा या टुटे हुए चावल जो देने उने भी आप डाल के बना सकते हैं तो यह हमारी दूद पाक की बिहती स्वादिस्ट सी दूद से बनी रेस्पी बन करके तयार हैं दूद पाक को बनाना काफी असान है और यह स्वाद से भर पूर फूट रेस् ना है पानी में तो बस यह हमारी स्वाधिस्ट और हल्दीसी दूद पाक की रैस्पी बन करके तैयार है बस आप इसे घर्मा गर्म सब करें ठंडा होने के बाद थोड़ा सा और भी थीक होता है इसलिए पहुत जादा गाड़ा नहीं करना है और यह हमारी परफेक्ट दूद दूद पाक बन करके तैयार है दोद पाक को सर्फ करते हैं समेच रोली बदाम या पिस्टा से सजा के सर्फ करें रैस्पे आप यह किसी भी आपको पसंद आया होगा और अगर रेजबी प साथ तर तक अपना ख्यार रखें ठाइक्स पर Mach material